यह देखिए, इसका कलर और टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आया है। टेस्ट और फ्लेवर बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा है। वैसे तो इसे कई तरीकों से बनाया जाता है, लेकिन इसे हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएँगे। इसमें मलाई, काजू, क्रीम ऐसा कुछ भी नहीं डालेंगे और बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट से बनाएँगे, जो हमारे किचन में आसानी से मिल जाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज मैं आपके लिए लाई हूँ मटर पनीर की रेसिपी। पनीर की कोई भी डिश हो, सभी लोग खूब पसंद करते हैं और मटर पनीर की सब्ज़ी मिल जाए तो खाना भी बड़े चाव से खाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज को रफली चॉप किया है, जिसे मैंने ग्राइंडर में चला लिया है। प्याज की फाइन प्यूरी ना बनाकर इस प्यूरी को दरदरा ही रखा है, यानी कि इसमें छोटे छोटे से प्याज के चंक्स हैं। दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, इसमें दो हरी मिर्च के टुकड़े डाल दिए हैं। इसकी भी दरदरी प्यूरी तैयार करेंगे, ज़्यादा फाइन प्यूरी नहीं बनाएँगे। या फिर आप चाहें तो चाकू या चॉपर से बारीक चॉप भी कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा फाइन ग्रेवी से टमाटर और प्याज का सारा पानी निकल आता है। इसकी वजह से ग्रेवी ना पूरी पकती है और इसका टेक्सचर भी सही नहीं आता है। इसमें टमाटर के छोटे छोटे चंक्स रहने दें। अब एक पैन में तीन चार टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। इसे एक बार अच्छा गर्म होने देंगे। अब आंच कम कर देंगे। इसमें डालेंगे एक टीस्पून जीरा। जब जीरा चटकने लगे तो इसमें डालें एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट, आधा टीस्पून अदरक का पेस्ट। इसे हल्का सा भुनेंगे। लहसुन का कलर चेंज ना हो उसके पहले इसमें डालेंगे प्याज की प्यूरी। अब इसे मीडियम फ्लेम पर तब तक चलाते रहेंगे जब तक कि यह हल्का ब्राउन ना हो जाए। इसे लगातार चलाते रहें। अब आप देख सकते हैं प्याज हल्का ब्राउन होने लगा है, इसका मॉइस्चर भी कम हो गया है, यानी कि प्याज बहुत अच्छी तरह से भुन चुका है। आंच बिल्कुल कम रखें क्योंकि अब हम इसमें डालने वाले हैं सूखे मसाले। इसमें डालेंगे एक टीस्पून लाल मिर्च, दो टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी। नमक अपने स्वाद के अनुसार डालें। यहाँ मैंने तीन चौथाई टीस्पून नमक डाला है। इन सबको सिर्फ 30 सेकंड तक ही भूनना है। अब इसमें डालेंगे टमाटर की प्यूरी। सबको अच्छी तरह हिलाते हुए मिक्स करेंगे। अब आंच को मीडियम से लो कर देंगे। इसमें डालेंगे आधा टीस्पून गरम मसाला। फिर से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। यह एक टीस्पून कसूरी मेथी है, इसे हाथ से क्रश करके डालेंगे। कसूरी मेथी सब्जी में काफ़ी अच्छा फ्लेवर देती है, इसे ज़रूर डालें। इसे भी इसमें मिक्स करेंगे।
ग्रेवी को चलाते रहें। अब ग्रेवी में जाली पड़ने लगी है और ऑयल भी सेपरेट होने लगा है। अब इसमें डालेंगे एक कप मटर। मैंने फ्रोज़न मटर लिए हैं और ये पहले से ही सॉफ्ट होते हैं। अगर ताज़ा मटर लेते हैं तो उन्हें उबलते हुए पानी में पाँच मिनट के लिए छोड़ दें तो वो भी इस तरह से नरम हो जाएँगे। मटर को दो मिनट तक ग्रेवी के साथ चलाएँ। अब इसमें डालें लगभग एक कप पानी। आँच को थोड़ा बढ़ा देंगे और इसमें एक उबाली लेंगे। उबाली आने के बाद आँच कम कर देंगे। अब इसमें डालेंगे पनीर। अगर आप चाहें तो ग्रेवी में डालने से पहले पनीर को ऑयल में या घी में एक मिनट तक सेक लें। यहाँ मैंने 200 ग्राम ताज़ा पनीर लिया है, जिसे एक लीटर दूध से तैयार किया है। अगर आप ही पनीर घर में बनाना चाहें तो इसकी रेसिपी का लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हम इसे ढककर लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक पकाएँगे। बीच में एक बार हिला लेंगे। मटर और पनीर ग्रेवी का फ्लेवर अपने अंदर तक एब्जॉर्व कर लेगा। पाँच मिनट हो गए हैं, अब इसे खोलकर देखते हैं। इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। ग्रेवी को हल्का सा थिक करने के लिए इसे खुला रखेंगे और एक मिनट तक मीडियम फ्लेम पर चलाएँगे। यह बहुत ही डिलीशियस मटर पनीर बनकर तैयार है। अब ग्रेवी थिक हो गई है, यानी कि मटर पनीर की सब्ज़ी तैयार है। यह देखिए पनीर कितना सॉफ्ट है। इसमें इतना अच्छा फ्लेवर आया है कि इसे अभी खाने का मन कर रहा है। तो चलिए जल्दी से इसे सर्व करते हैं। इसे हरे धनिए से गार्निश करें। इसे चपाती, पराठा या नान के साथ सर्व करें। मटर पनीर को हमने बहुत ही आसान तरीके से और सिंपल इंग्रेडिएंट से बनाया है। फिर भी यह बहुत ही डिलीशियस और लाजवाब बनी है। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताएँ और पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी में। तब तक के लिए बाय।